अम्रूद एक ऐसा फल है जिससे सिहत को अंगिनत फायदे मिलते हैं ऐसा माना जाता है कि इसके पत्ते भी उतना ही फायदा करते हैं अम्रूद के पत्तों के अंटी ऑक्सिरिन, अंटी बेक्टिरिल और एंटी इंफ्लमेटरी गुण कई प्रकार की स्वास समस्याओं को दूर कर सकते हैं एक रिसर्च के अनुसार अम्रूद के पत्तों का पानी, अलफा ग्लूकोसाइडिस एंजाइम गतिविदी को कम कर शुगर रोगियों में प्रभावी रूप से रक्त शक्रा को कम करती है इसके लावा ये सुक्रोज और माल्टोज को सोखने से शरीर को रोगती है जिससे शुगर का स्तर नियंतरत रहता है पेचीश के इलाज के लिए भी अम्रूद के पत्ते बहुत फायदिमन बाने जाते हैं इसके लिए अम्रूद के पत्तों और जड़ों को लेकर 90 डिगरी पर 20 मिनट के लिए उपालें इस पानी को चान कर दिन में दो बार पीने से आपको रहत मिलेगी अम्रूद के पत्तों से बनी चाहेगे सेवन से ब्लड लिपिड, ब्लड मितल स्ट्रॉल का निम्निस्तर और और स्वस्थ, ट्राइगलराइड्स में सुधार करने में मदद मिलती है अम्रूद के पत्ते शरीर के वजन को घटाने में सहायता करते हैं ये स्टार्च को शुगर में बदलने की प्रक्रिया को रोकते हैं इतना ही नहीं अम्रूद के पत्तों में मौजूद योगित, ब्लाक प्रेशन और हार्ट्रेट की दर्ण को कम करने में प्रभावी है अम्रूद के हरे पत्तों से आपको गठिया, कॉलिस्ट्रॉल, पेट, दर्ध, उल्टी आदी से बचने में मदद मिलती है अगर आप डाइबिटीज और कॉलिस्ट्रॉल से पीडित हैं जनरल नूट्रिशन और मेटभैलोजम में प्रकाशत एक अध्यन में कहा गया कि अम्रूद के पत्तों के रस में पोस-डडय ब्लड-ग्लुकोस लेल को कम करने की श्यंपता होती है अध्यन से पता लगता है कि अमरूद की पत्ते निकालने से अलफा ग्लूकोसीडेस की क्रिया को रोख सकते हैं जो कि एक इंजाइम है जो स्टार्च और अन्य कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोस में तोड़ देता है यह पाया गया है कि अमरूद के पत्ते का रस वेगा लिबोस की तुलना में खलका प्रभाब डालता है अध्यन के नुसार अमरूद के पत्तों के रस का कोई साइड इफिक्ट नहीं है इसी अध्यन में वेगाले बोस के लिए अमरूत के पत्ते के रस की तुलना भी की गई है अल्फा ग्लूकोसेडेस अवरोधक जिसका प्रयोग आम तौर पर डायबेटीस के इलाज के लिए किया जाता है चर्या आगे आपको बताते हैं कि आखर आपको अमरूत के पत्तों का इस्तमाल कैसे करना है बहते पानी में अमरूत के पत्तों को अच्छी तरह से धोलें दोकब पानी उबालने और पत्तों को उसमें डाल दें उबालने के बाद पानी को ठंडा करके पीएं, ध्यान रहें कि ये एक प्राकर्तिक उपाय है और हर किसी के लिए प्रभावी नहीं हो सकता, इसका इस्तमाल करने से पहले डॉक्टर से सलाहा करना सबसे अच्छा होगा फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही तमाम हेल्थ टिप्स के लिए आप लोकमत हिंदी को सबस्क्राइब जरूर करें